नमस्कार साथियों, नवोदय की परीक्षा कल अपने बच्चों की है, यानी 20 जनवरी को। मैं कोशिश कर रहा हूं कि बच्चों को OMR कैसे भरना है इसके बारे में एक सूचना देने की। इस वीडियो को देख करके बच्चे OMR भरने की प्रक्रिया से अपने आप को सहज बनाएंगे। आपसे अनुरोध है कि इसे अधिकतम बच्चों तक पहुंचाने का प्रयास करिए, जिसे वो बार-बार देख करके OMR भरने की प्रक्रिया को समझ लें, क्योंकि सही उत्तर का आना के ही इतना महत्वपूर्ण है उस सही उत्तर को OMR में भरा जाना। तो आइए समझते हैं OMR की प्रक्रिया को भरना। आपके सामने हमने OMR की एक सेट रखी हुई है, आप देख सकते हैं यह OMR का पृष्ठ एक है। पृष्ठ एक से आप निश्चित रूप से क्लियर हैं कि पृष्ठ एक में क्या-क्या भरना है। पृष्ठ एक में सबसे पहले बच्चे को भरना है अनुक्रमांक। इसे वह अनुक्रमांक भरेगा। जैसे मान लीजिए अगर किसी बच्चे का अनुक्रमांक है और हम उसे अनुक्रमांक को भर रहे हैं कि two eight six zero eight four zero, यानी यहां बच्चा लिखेगा two eight six zero eight four zero. ऐसे साफ साफ आपको अनुक्रमांक लिखना है। और बच्चे का नाम अगर है तो कैपिटल लेटर में लिखना है, जैसे R A H U L, Rahul, ऐसे कैपिटल में लिखना है। अगर पिता का नाम भी है तो वो भी कैपिटल में ही लिखना है, जैसे राम मिलन। आप देख सकते हैं कि बच्चे को ये बताया जाना है कि कैपिटल में वो सारे नाम लिखेगा। इसके अलावा पृष्ठ एक पर आपको कोई और सूचना नहीं भरनी है, ये समझ लेना है। बाकी ये सूचना आपको केवल समझने के लिए, जैसे यहां देखिए पृष्ठ दो पर क्या-क्या निर्देश है। केवल नीले काले बाल पेन का प्रयोग करिए, गोले को सही से भरिए। गोला कैसे भरना है देखिए आपको उत्तर दिया गया है कि एक प्रश्न के उत्तर में दो गोला नहीं भरेंगे, ऐसे निशान नहीं लगाएंगे, ऐसे निशान टिक नहीं लगाएंगे, इस तरह से नहीं करेंगे कि आधा ही गोला भरे। ये सबसे सही तरीका है। मैं फिर से इसको करेक्ट कर दे रहा हूं, आप देख लीजिए कि इस गोले में जो ये तरीका भरा गया है, यहां से आप स्पष्ट देख सकते हैं कि इस गोले को पूरा भरा गया है। मैं अभी एक उदाहरण के लिए भरूंगा भी। यहां देखिए सीधे लिखा है कि केवल नीले और काले बाल पेन का प्रयोग करिए। ये जो सूचना है ये आपको अगले पेज के लिए दी गई है। इस पेज पर ये तीन सूचना दी जानी थी। अब हम आते हैं पृष्ठ संख्या दो पर। पृष्ठ संख्या दो है आपके सामने, आप देखिए पृष्ठ संख्या दो यहां लिखा हुआ है। पृष्ठ संख्या दो में to be filled by candidate, यानी ये बच्चों के द्वारा भरा जाएगा, रोल नंबर और पुस्तिका नंबर। यह है to be filled by invigilator, यानी जो आपके कमरे में सर होंगे या मैडम होंगी ये उनके द्वारा भरा जाएगा।
और यहाँ उत्तर आप भरेंगे। देखिए रिस्पांसेस यहाँ एक से लेकर के 20 सवाल 40 सवाल 60 सवाल और 80 सवाल, कुल 80 प्रश्न होते हैं। आइए हम एक अनुक्रमांक भर करके आपको दिखाते हैं कि अनुक्रमांक आप कैसे भरेंगे जिससे आपसे गलती न हो। हम एक अनुक्रमांक लेते हैं जो हमने लिया था, तो two eight six zero eight four zero. अब जो डिजिट भरी गई है उसके नीचे वाले को आप गोला भरेंगे ऐसे। यहाँ फोर है, फोर को भरिए ऐसे। देखिए गोला भरने का तरीका होता है, पहले आप बाहर से बना लीजिए, उसके बाद इसको एकदम अच्छे से ऐसे भर दीजिए। यहाँ एट है, एट को भी आप देखिए ऐसे हमने पहले बाहर से बना लिया ताकि ये बहुत ज्यादा ये ना हो, फिर इसको अच्छे से ऐसे भर दिया। फिर यहाँ देखिए जीरो है, मतलब जिस अंक के नीचे वो दिखेगा वही आपको भरना है। फिर यहाँ देखिए सिक्स है तो सिक्स के नीचे आप ऐसे भर दीजिए इसको। फिर यहाँ देखिए ये एट है तो एट के नीचे आप इसको भर दीजिए, और ये टू है तो टू के नीचे भर दीजिए। इसी तरह मान लीजिए आपको प्रश्न पुस्तिका नंबर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह और सात मिली हुई है, तो आप इसको भी यहाँ ऐसे एक लिख के भरेंगे, दो लिख के भरेंगे, ये तीन लिख के भरेंगे, ये चार लिख कर भरेंगे। आपको यह ध्यान हो कि ये प्रश्न पुस्तिका आपके प्रश्न पत्र पर लिखी होगी। ये जो मैंने बताया है ये उदाहरण के लिए मैंने लिया है। आपको अगर प्रश्न पुस्तिका नंबर नहीं समझ में आएगी तो कमरे में जो सर या मैम होंगे आप उनसे पूछ लीजिएगा कि सर इसका प्रश्न पुस्तिका नंबर क्या है, और आप भर करके इसी तरह गोला भरेंगे। ये सेक्शन कौन भरेगा? टीचर भरेंगे, सर या मैम भरेंगे। अब हम आते हैं प्रश्न पर। आप सभी प्रश्नों का पढ़ करके उत्तर देख लीजिएगा। मान लीजिए पहले का उत्तर चौथा सही है तो आप यहाँ चौथे ऑप्शन को लेकर के आप देखिए कैसे गोली भरा जाता है। किनारे से ऐसे करने के बाद आप इसको पूरा अच्छी तरह से भर दीजिएगा गोल में, ये नीले या काले बाल पेन से। मान लीजिए दूसरे का तीसरा सही है तो आप इसको ऐसे भर देंगे। ये आपको भरना है। अब जो प्रश्न पुस्तिका आपको मिली होगी ये भरा होगा। अब सबसे नीचे आपको क्या करना है, यहाँ इन्विजिलेटर अपना स्टंप लगाएँगे, वो सेंटर से लगेगा। यहाँ देखिए तुम्हें अपना जो है दस्तखत करना है, बच्चे को करना है। तो मान लीजिए बच्चे का नाम राहुल है तो बच्चा रनिंग हैंड में मतलब मिलाते हुए ऐसे R A H U L ये वही दस्तखत करना जो दस्तखत तुमने अपने प्रवेश पत्र के लिए जो फॉर्म भरा था, उस फॉर्म में भी आपने दस्तखत किया है, जो दस्तखत आपके एडमिट कार्ड में आपके फ़ोटो के नीचे दिख रहा होगा, वही दस्तखत यहाँ होगा और यहाँ दस्तखत इन्विजिलेटर सर का होगा, जो सर या मैम है। तो इस तरह से आप इसको अच्छी तरह से कर लीजिएगा और अगर कोई और दिक्कत होती है तो आप अपने सर से, मैम से इस बारे में समझ सकते हो। उम्मीद है तुमको इस वीडियो से समझ में आ गया होगा। एक बार मैं संकेत फिर से पुनरावृत्ति कर दे रहा हूँ। देखिए, इसमें दो पृष्ठ हैं। ये पृष्ठ एक है। पृष्ठ एक में अनुक्रमांक भरना है, अपना नाम भरना है, अपने पापा का नाम भरना है। ये सब कुछ नहीं भरना होगा। फिर आप पेज पलट देंगे। पेज पलटने के बाद आपको यहाँ अपना रोल नंबर और न, जो नंबर आप लिखोगे, दो लिखोगे तो दो यहाँ घेरा जाएगा, आठ लिखोगे तो आठ को घेरोगे, उसके नीचे का वही अंक घेरा जाएगा। उम्मीद है तुम्हें ये सारी बात समझ में आ गई होगी। जो उत्तर सही होगा उस प्रश्न के सामने वही तीसरा है तो तीसरा, चौथा है तो चौथा, A B C D option में से जो ऑप्शन है उसको अच्छी तरह से गोले से भर दोगे। धन्यवाद।